Hello everyone, hope you all are doing good. So today we are going to discuss our next topic जिसका नाम है Axiology. तो Axiology आप सबको पता है एक्चुअल में क्या है ये Axiology जो वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है वैल्यूज़ कि कोई भी चाहे इंडिविजुअल कोई भी हो, चाहे वो कोई स्टूडेंट हो, चाहे वो कोई एल्डर हो, सब में क्या होनी चाहिए वैल्यूज़ होनी चाहिए। तो वो वैल्यूज़ आएँगी कैसे, वैल्यूज़ होती क्या है? आप सबको पता है बहुत सारी वैल्यूज़ होती हैं, जैसे मॉरल वैल्यूज़ होगी, कल्चरल वैल्यूज़ हो गई और बहुत सारी, ठीक है। तो ये सब वैल्यूज़ बच्चे में आपने इनकलकेट करनी है। तो axiology from the word itself means कि आपने बच्चों को क्या सिखानी है, वैल्यूज़ सिखानी है। Now comes, अभी देखते हैं हम इस चार्ट के थ्रू कि Axiology का मतलब क्या होता है, वैल्यूज़ होता है। और वैल्यूज़ भी दो तरह की होती हैं, याद रखना, एक होते हैं एथिक्स, ठीक है जी, ये आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है एथिक्स एंड एस्थेटिक्स। अब एथिक्स क्या होते हैं और एस्थेटिक्स क्या होते हैं, इसको अगर शॉर्ट में बताया जाए तो एथिक्स तो होती हैं moral values and rules of right conduct, कि मॉरल वैल्यूज़ क्या हैं, कैसे आप सोसाइटी में इंटरैक्ट करते हैं, कैसी वैल्यूज़ आप घर में सीखते हो या बाहर जाके सीखते हो, वो होती हैं आपकी मॉरल वैल्यूज़। कि आप किसी पर्सन को सिंपथी दे रहे हो या एम्पथी की तरह आप बिहेव कर रहे हो, it all depends on your moral values कि आप में वैल्यूज़ हैं कैसी। किसी में अच्छी मॉरल वैल्यूज़ होगी तो वो अच्छे से इन्वायरमेंट में इंटरेक्ट करेगा, या चलो इन्वायरमेंट में जाने से पहले भी अगर किसी का फैमिली इन्वायरमेंट बहुत ज़्यादा अच्छा है, उसके पेरेंट्स ने उसको खूब सारी मॉरल वैल्यूज़ दी हैं कि कैसे आपको अपने एल्डर्स को रिस्पेक्ट करना है, ठीक है जी, ये भी एक तरह की मॉरल वैल्यूज़ है। कैसे टीचर्स के साथ हमें रहा जाए, फैमिली हो गई और स्कूल हो गई, स्कूल में जो टीचर्स होते हैं वो हमें क्या सार, सारी चीज़ें सिखाते हैं, वैल्यूज़ सिखाते हैं। अब it depends on us कि हम उन वैल्यूज़ को पॉजिटिवली ग्रांट करते हैं या नेगेटिवली लेते हैं। एस्थेटिक्स क्या होता है, value in beauty and art. तो सिंपल सी बात है, एस्थेटिक्स का मतलब होता है अप्रिशिएट करना किसी ब्यूटी को। जैसे कि भगवान ने देखो कितना प्यारा नेचर बनाया है, ठीक है जी, बहुत से फ्लावर्स हैं, इतने ब्यूटीफुल है, फ्लावर्स हो गए, एनिमल्स हो गए, कई बर्ड्स भी होते हैं जो बहुत ज़्यादा कलरफुल होते हैं। ये क्या चीज़ें अट्रैक्टिव होती हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप किसी के घर में गए, आपने देखा वहाँ पे कितनी सारी ब्यूटीफुल चीज़ें हैं, तो आप ये नहीं कहोगे कि अरे फिर क्या हुआ, इसने तो वैसे ही लगाया हुआ है। नो, एस्थेटिक्स का मतलब होता है आप उसको अप्रिशिएट कर रहे हो, किसी ब्यूटी को अप्रिशिएट कर रहे हो कि ये चीज़ कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल है, ठीक है, वो होते हैं एस्थेटिक्स। और एथिक्स होती हैं वैल्यूज़, और एथिक्स होते हैं मॉरल वैल्यूज़, एस्थेटिक्स होती हैं किसी की ब्यूटी को अप्रिशिएट करना। अगर आपको कोई पर्सन अच्छा लगता है क्यों अच्छा लगता है? उसके बोलने का तरीका, उसके चलने का ढंग मे बी आपको कुछ अच्छा लगा, आप उसको अप्रिशिएट कर रहे हो, ठीक है, कि ये कितनी अच्छी चीज़ है। तो एक्चुअल में डेफिनेशन ऑफ वैल्यूज़, वैल्यूज़ क्या होती है? Empirical quality which can't be defined. Value actual में तो हमें पता है कि वैल्यूज़ की बात हुई है, कल्चरल वैल्यूज़, मॉरल वैल्यूज़, ये सब चीज़ों की बात हो रही है, बट एक्चुअल में जो वैल्यू है ना उसको हम एक टर्म में डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। बस हम इसको समझ सकते हैं कि एक्चुअल में वैल्यूज़ होती क्या है, ठीक है। ये अच्छी वैल्यूज़ होनी चाहिए, मॉरल वैल्यूज़ होनी चाहिए, बच्चे में ह्यूमैनिटी होनी चाहिए। और ये सब बच्चा कब सीखता है? पहले तो देखो फैमिली से, और सेकंड फिर आ जाती है चीज़ जब वो सोसाइटी में इंटरेक्ट करता है। अब हम डेफिनेशन देखेंगे Axiology की। तो axiology derive from the two Greek words axios, axios का मतलब होता है वैल्यूज़, और लोगोस मतलब लॉजिक या थ्योरी, आपकी थ्योरी ऑफ वैल्यूज़, कि आपकी वैल्यूज़ को लेकर आपकी क्या थ्योरी है, क्या आप सोचते हो, आप में कैसी वैल्यूज़ हैं, वो सब क्या होती है, Axiology होती है। तो Axiology अभी तो समझ आ गया होगा कि Axiology एक्चुअल में होता क्या है। वैल्यूज़ की बात की गई है इसमें। It's a branch of philosophy dealing with the values, ethics, aesthetics और रिलीजन। आप किसी रिलीजन को कितने अच्छे से मानते हो, कितने अच्छे से रिस्पेक्ट करते हो, कितनी ब्रदरहुड है इस सोसाइटी में, ये सब चीज़ें भी आती हैं। रिलीजियस वैल्यूज़ हैं आप में या नहीं हैं, भगवान को मानते हो, उनको लेकर आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, तो ये सब क्या है, वैल्यूज़ ही होती हैं, ठीक है। कईयों का क्या होता है, घर में ही अगर स्टार्टिंग में जो बच्चा होता है जैसे उसको एनवायरनमेंट में रखा जाएगा वो वैसे ही होगा। घर में अगर कोई पाठ पूजा नहीं कर रहा किसी के घर में, तो उस बच्चे को क्या पता क्या होता है भगवान, उसको कभी किसी ने बताया नहीं है, फैमिली मतलब वर्किंग पेरेंट्स है उसके, उनके पास इतना टाइम नहीं है, तो ये सब चीज़ें उसके लिए क्या है, एक यूजलेस थिंग्स हैं। बट एक्चुअल में ये वैल्यूज़ उसमें इनकलकेट होनी चाहिए एक इंडिविजुअल में, ठीक है। जैसे कि वैल्यूज़ तो होनी चाहिए, एथिक्स होने चाहिए, एस्थेटिक्स होने चाहिए, एप्रिसिएशन, ठीक है जी, और religion. It is a study of values and value judgments. The science of axiology enables us to identify our internal valuing system, कि हमारे में कैसा वैल्यू सिस्टम है, हम किसी चीज़ को कैसे वैल्यू करते हैं, हममें कौन सी वैल्यूज़ है और इससे क्या चीज़ें इन्फ्लुएंस होती है, परसेप्शन, डिसीजंस एंड एक्शन। कि देखो अगर आपकी मॉरल वैल्यूज़ अच्छी हैं तो आपके एक्शंस खुद ब खुद सही होंगे। क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे कि हम स्कूल में जाते हैं, कॉलेजेस में जाते हैं, बहुत सारे बच्चों से हम इंटरेक्ट करते हैं, कई बार हम क्या करते हैं, कुछ गलत डिसीजंस ले लेते हैं या हम कुछ ऐसा बिहेव कर देते हैं कोई सामने वाले को अच्छा नहीं लगता, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम तो वही कर रहे हैं ना जो हमें वैल्यूज़ मिली हैं। तो एक्चुअल में क्या होना चाहिए कि हमें, हमें अच्छी वैल्यूज़ लेके आनी चाहिए ताकि जो सामने वाला है उसको भी अच्छा लगे हमसे इंटरेक्ट करके। तो ये क्या होती है, वैल्यूज़ होती हैं। Information and the insights provided through the value profile. Objective studies can be conducted on performance strength and development needs for individual and organization. अब अच्छी मॉरल वैल्यूज़ होंगी तो अच्छा आपका क्या होगा, प्रभाव पड़ेगा एक तरह से, ठीक है जी। तो moral values is very important. फिर उसके बाद some significant questions in axiology includes the nature of the values, कि आपकी वैल्यूज़ हैं कैसी, is a value fulfilment of the desire, क्या जो वैल्यूज़ है वो आपके डिज़ायर को फुलफिल कर रही हैं, प्लेजर, प्रेफरेंस और बिहेवियर डिस्पोजिशन और simply human interest of some kind, ठीक है। Axiology को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। अभी हमने पढ़ा एथिक्स एंड एस्थेटिक्स। एथिक्स क्या होती हैं? It is a study of values in the human behaviour या मॉरल प्रॉब्लम्स, ठीक है जी। हम जब किसी ह्यूमन बिहेवियर को चेक करते हैं या स्टडी करते हैं उसकी वैल्यूज़ को, उसको क्या बोलते हैं हम, एथिक्स। और एस्थेटिक्स क्या होता है? It is a study of value of arts और the inquiry into the feelings, judgement, या हम कैसे उसकी ब्यूटी को जज कर रहे हैं या अप्रिशिएट कर रहे हैं, ये डिपेंड करता है, ठीक है जी। फिर आता है स्टडी ऑफ वैल्यूज़। तो हम कुछ डेफिनेशंस देखेंगे। Actually philosophy theory of value क्या है? Axiology is a study of value और गुडनेस और इट्स वाइडेस्ट सेंस। तो अभी आपको समझ तो आ गया Axiology होता क्या है। सब्जेक्टिव थ्योरीज के according thing values things are valuable only so far as they are desired, ठीक है जी। जब तक सामने वाला ही ना चाहे कि उसमें वैल्यूज़ अच्छी हों या वो खुद अच्छा बने, तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। Axiology is a branch of philosophy which focus on the study of values too, ठीक है। वैल्यूज़ की तो बात ही की गई है Axiology में। तो एथिक्स क्या होते हैं? What is good and evil, right and wrong, मतलब मोरालिटी की बात आ जाती है एक तरह से यहाँ पे, ठीक है, कि कौन सी चीज़ सही है, कौन सी आपके लिए गलत है, ये आपको खुद से पता लग जाएगा जब आप में वैल्यूज़ होंगी, वो सेंस होगी। Is it ever right to take something that doesn't belong to you? देखो, अगर आप में वैल्यूज़ होंगी अच्छी तो आपको पता होगा कि जो चीज़ आपकी है सिर्फ वही, उसी पर आपका हक है, ठीक है। तो किसी और की चीज़ छीनना it's not a moral values. तो ये चीज़ें हमें एथिक्स से सीखने को मिलती है, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं next, the study of values in human behaviour और स्टडी ऑफ मॉरल प्रॉब्लम्स, कि ह्यूमन बिहेवियर में स्टडी करना उसके मॉरल प्रॉब्लम्स को, ठीक है जी। The rightness and willingness of the actions, कि क्या आप जो एक्शन ले रहे हो क्या वो सही है। तो आपके मतलब खुद ही जो वैल्यूज़ हैं वो सारी चीज़ें दिखा देती हैं कि एक्चुअल में आपको क्या सही है क्या गलत है। अगर आप में अच्छी वैल्यूज़ होंगी तो आपको पता होगा कि क्या आपके लिए सही है और क्या आपके लिए गलत है। The kinds of things which are good और डिज़ायरेबल, कि कौन सी चीज़ें आपके लिए अच्छी हैं और कौन सी नहीं है। वेदर एक्शंस आर ब्लेम वर्दी और प्रेज वर्दी, मतलब कई बार क्या होता है हम किसी को बहुत फटाफट ब्लेम कर देते हैं कि हाँ सारी गलती तेरी है, बट एक्चुअल में अगर हमें वैल्यूज़ होंगी हमें पता होगा, हम क्या कहेंगे एक तरह से कि चलो कोई नहीं, भगवान की मर्जी थी, भगवान ने अभी इसको बनाया ही ऐसा है। मतलब हमें क्या है, सेंस है, हमें वैल्यूज़ हैं, तो हम ये कह देते हैं चलो कोई नहीं, अगर भगवान ने उसको ऐसा बनाया है तो इसमें हमारी क्या गलती है, है वो ऐसा।
That's it. But अगर किसी में वैल्यूज़ नहीं होंगी वो सीधे ही कह देगा अरे तेरी ही गलती है, बस तेरे कोई अक्ल नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें हो जाती हैं। Now come aesthetics. Aesthetics क्या होता है? What is beautiful. Actual में आप अप्रिशिएट कर रहे हो उस चीज़ को, भगवान जी ने इतना सारा अच्छा नेचर बनाया है, बहुत सी चीज़ें हैं, प्लांट्स हो गए, ट्रीज़ हो गए, हम आसपास अपने जितनी भी ब्यूटी देखी, एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए, फिर उसके बाद सनराइज़ करता है सुबह सुबह कईयों को वो भी अच्छा लगता है, मून हो गए, स्टार्स हो गए, ये सारी चीज़ें, मतलब चाहे कोई म्यूज़िक है चाहे आर्ट है, हम उसको क्या कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं। कई बार क्या होता है जब कोई म्यूज़िक चलाता है हम क्या बोलते हैं कि अरे बंद कर दे इसको, क्यों दिमाग खा रहा है, यही चीज़ होता है। कई लोग क्या होते हैं उस म्यूज़िक को एंजॉय करते हैं, वही चीज़ आर्ट के लिए होती है। कई क्या करते हैं, जैसे कहीं आप एग्जीबिशंस के लिए जाते हैं, हम देखते हैं बहुत सारी ब्यूटीफुल पेंटिंग्स होती हैं, कई तो कहते हैं कि छोड़ यार इसको क्या देखना है, इसमें क्या देखने लायक नहीं है कुछ, बट जिसमें वैल्यूज़ होंगी वो क्या करेगा, उस चीज़ को अप्रिशिएट करेगा कि हाँ देखो ध्यान से, कुछ तो है इसमें, तभी तो उसने बनाई है, ठीक है। तो ये डिफर करता है इंडिविजुअल पे, what kind of values one have, can there be beauty in destruction, ठीक है, क्या डिस्ट्रक्शन में भी कोई ब्यूटी होती है, मतलब ये सारी क्या आपकी एस्थेटिक सेंस है। Now comes the study of values in the arts और inquiry into feelings, judgement, standards of beauty and related concept. मतलब जो, जो भी फीलिंग्स है, आप किसी और की फीलिंग्स है, एम्पैथी की फीलिंग्स है आप में, ये सब एस्थेटिक सेंस है कि जब किसी को प्रॉब्लम आए आप उसकी हेल्प करो, ठीक है। एक तो होता है सिंपैथी दिखाना, आप सिंपल सिंपैथी दिखा रहे हो, कोई नहीं, अरे हो जाएगा। एक होती है एम्पैथी, खुद उसकी जगह जाकर देखो कि हाँ अगर मैं होता तो मैं क्या करता, क्या मैं उसकी हेल्प करूँ, ये होती है एस्थेटिक सेंस, ठीक है। आप उस ब्यूटी को अप्रिशिएट कर रहे हो that yes it is beautiful. Philosophy of art is concerned with the judgment of sense, taste and emotions, ठीक है जी। तो ये है एथिक्स, एस्थेटिक सेंस हमने पढ़ी, Axiology पढ़ी, और Axiology एक्चुअल में क्या है कि वैल्यूज़ की बात की गई है, ठीक है जी। और ये सब वैल्यूज़ तभी सीखी जा सकती हैं जब आप क्या करोगे, सोसाइटी में इंटरैक्ट करोगे, जैसे लोगों के साथ आप रहोगे वैसे ही वैसे आप में वैल्यूज़ इनकलकेट होती जाएँगी। I hope today's video is useful for you. Thank you very much and please don't forget to like and subscribe my channel.